Hello friends, Bharat job news YouTube channel पर आपका स्वागत है। STAFF SELECTION COMMISSION के अंदर निकला है बम्पर भर्ती है पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर constable GD पोस्ट के लिए अभी का वैकेंसी नोटिफिकेशन निकला है, जिसके लिए ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप भी constable GD पोस्ट के लिए Interested है और अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें पूरी जानकारी के लिए। इस वीडियो में हम लोग इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe करें, LIKE करें। आपका एक LIKE हमें मोटिवेट करता है नए नए वीडियोस बनाने के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये STAFF SELECTION COMMISSION का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ 17 से 23 जुलाई 2021 का एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के अंदर निकला है। आप ये नोटिफिकेशन एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी दिया गया है, S S C dot N I C dot in. अभी का जो ये वैकेंसी निकला है जीडी पोस्ट के लिए, देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है constable GD in central arm police force, NIA, SSF and rifleman GD in Assam rifle examination 2021। अभी का जो वैकेंसी है इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन 17 जुलाई 2021 से शुरू हो चुका है। लास्ट डेट है 31 अगस्त 2021। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आप लोग को एक वन टाइम एप्लीकेशन फ़ी देना पड़ेगा, जो मैं आपको बाद में बताऊंगा कितना देना है। अगर आप ये एप्लीकेशन फ़ी ऑनलाइन जमा करते हैं तो इसके लिए लास्ट डेट है 2 सितंबर 2021। अगर आप ये एप्लीकेशन फ़ी ऑनलाइन जमा करते हैं चालान के थ्रू तो उसके लिए लास्ट डेट है 7 सितंबर 2021। और यहाँ पे जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाला है टायर 1 का, तो उसके लिए अभी भी कोई भी डेट दिया नहीं गया, वो आप लोगों को बाद में इन्फॉर्म किया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पूरा एकदम टोटल वैकेंसी डिटेल्स दिया गया है। टोटल यहाँ पे जो वैकेंसी है टोटल बनता है पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर vacant पोस्ट है। यहाँ पे मेल फीमेल कैटेगरी वाइज और फोर्स वाइज पूरा वैकेंसी डिटेल्स दिया गया है। मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। बीएसएफ में मेल कैंडिडेट के लिए टोटल vacant पोस्ट है छः हज़ार चार सौ तेरह, सीआईएसएफ में है सात हज़ार छः सौ दस, एसएसबी में है तीन हज़ार आठ सौ छः, आईटीबीपी में है एक हज़ार दो सौ सोलह, एआर में है तीन हज़ार एक सौ पचासी, एसएसएफ में है एक सौ चौरानबे। टोटल मेल कैंडिडेट के लिए वैकेंसी बन जाता है बाईस हज़ार चार सौ चौबीस का। फीमेल कैंडिडेट के लिए बीएसएफ में है एक हज़ार एक सौ बत्तीस, सीआईएसएफ में है आठ सौ चौवन, आईटीबीपी में है दो सौ पंद्रह, एआर में है छः सौ, एसएसएफ में है छियालीस। टोटल बन जाता है दो हज़ार आठ सौ सैंतालीस फीमेल के लिए vacant पोस्ट, जो ग्रैंड टोटल बन जाता है फीमेल और मेल फीमेल कैंडिडेट मिला के पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर। constable GD में अप्लाई करने का जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है उनमें से पहला है नेशनलिटी, यानी यहाँ पे बस इंडियन कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। और जो एज लिमिट दिया गया है फर्स्ट अगस्त 2021 तक कम से कम 18 साल, ज़्यादा से ज़्यादा 23 साल। और जो लोग रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जैसे कि S C S T, S C S T candidate को 5 साल का अपर एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी कैंडिडेट को 3 साल का अपर एज रिलैक्सेशन मिलेगा, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को 3 साल का। उसी तरह यहाँ पे कैटेगरी वाइज पूरा दिया गया है, आप वो एक एक करके देख सकते हैं। constable GD में अप्लाई करने के लिए जो क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है फर्स्ट अगस्त 2021 तक कैंडिडेट को कम से कम मैट्रिकुलेशन पास होना होगा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, तभी आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे।
constable GD में अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको एक वन टाइम एप्लीकेशन फ़ीस जमा करना पड़ेगा जो कि सौ रुपये का है। महिला कैंडिडेट, एस सी, एस टी और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस जमा नहीं करना पड़ेगा। आप ये एप्लीकेशन फ़ी ऑनलाइन जमा कर सकते हैं, भीम, U P I, net banking से भी जमा कर सकते हैं। ऑनलाइन फ़ी पेमेंट करने का लास्ट डेट है दो सितंबर दो हज़ार इक्कीस। constable GD का जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है उनमें से सबसे पहला है आप लोगों का computer based examination. Computer based examination का जो सिलेबस होगा, general intelligence and reasoning 25 question रहेगा, 25 mark. General knowledge and general awareness 25 question 25 mark. Elementary mathematics के ऊपर रहेगा 25 क्वेश्चन 25 मार्क। हिंदी और इंग्लिश के ऊपर रहेगा 25 क्वेश्चन 25 मार्क, जिसके लिए आपको 90 मिनट का टाइम मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसीजर में जो आप लोगों का सेकेंड स्टेज होने वाला है, सेकेंड स्टेज में होगा physical efficiency test. Physical efficiency test में मेल कैंडिडेट के लिए रहेगा पाँच किलोमीटर का दौड़ लगाना पड़ेगा चौबीस मिनट के अंदर, और फीमेल कैंडिडेट को वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर का दौड़ लगाना पड़ेगा साढ़े आठ मिनट के अंदर। और जो लोग लद्दाख रीजन से है, लद्दाख रीजन के मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर का दौड़ लगाना पड़ेगा साढ़े छः मिनट के अंदर, और फीमेल कैंडिडेट के लिए 800 मीटर का दौड़ लगाना पड़ेगा चार मिनट के अंदर। सिलेक्शन प्रोसीजर में जो आप लोगों का थर्ड स्टेज होने वाला है, थर्ड स्टेज में रहेगा physical standard test. Height male candidate के लिए मिनिमम मांगा गया है 170 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए मांगा गया है 157 सेंटीमीटर। और यहाँ पे कुछ जगह और कुछ कैंडिडेट के लिए रिलैक्सेशन भी दिया गया है। जो लोग शेड्यूल ट्राइब कैंडिडेट है, मेल कैंडिडेट के लिए 162.5 सेंटीमीटर होने से भी होगा, फीमेल के लिए 157 50 सेंटीमीटर होने से भी होगा। All scheduled tribes candidate of north eastern state के लिए मेल कैंडिडेट के लिए 157 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 147.5 centimetre. All scheduled tribe candidate of left wing extremist affected district के लिए मेल कैंडिडेट के लिए 160 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 147.5 centimetre. Candidate uh, falling in the categories of Garhwalis, uh, Kumaonis, Dogras, Marathas and candidate belonging to the state UTs of Assam, Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir and Ladakh candidate के लिए मेल कैंडिडेट के लिए होगा हाइट मिनिमम हाइट 165 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए 155 centimetre. Candidate hailing from the northeastern state of Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim and Tripura, male candidate के लिए 162.5 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 152.5 centimetre. Candidate hailing from Gorkha Territorial Administration uh, comprising of the three subdivision of Darjeeling district, namely Darjeeling, uh, Kalimpong and Kurseong, and uh, includes the following major subdivision of this district. के मेल कैंडिडेट के लिए होगा 157 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए होगा 152.5 सेंटीमीटर।
और यहाँ पे जो चेस्ट मांगा गया है मिनिमम होना चाहिए 80 सेंटीमीटर और एक्सपांड कम से कम 5 सेंटीमीटर का एक्सपांशन होना चाहिए। और यहाँ पे कुछ कैंडिडेट के लिए रिलैक्सेशन भी दिया गया है चेस्ट में, जैसे पकड़ लीजिए all candidates belong to schedule tribe candidate के लिए जो मिनिमम चेस्ट मांगा गया है 76 सेंटीमीटर होना चाहिए और कम से कम 5 सेंटीमीटर फूलना चाहिए। Candidates falling in the categories of Garhwalis, Kumaonis, Dogras, Marathas and candidate belonging to the state UTs of Assam, Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir and Ladakh candidate male candidate sorry candidate के लिए 78 सेंटीमीटर होना चाहिए और कम से कम 5 सेंटीमीटर फूलना चाहिए। उसी तरह यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूरा डिटेल्स दिया गया है, आप वो वाला देख लीजिएगा। कम से कम 77 सेंटीमीटर होना चाहिए और कम से कम 5 सेंटीमीटर फूलना चाहिए। और वेट का जो बात है यहाँ पे, वेट आपके हाइट के हिसाब से एज पर मेडिकल स्टैंडर्ड के हिसाब से आपका वेट होना चाहिए। सबसे आखिर में आता है दोस्तों, आप अभी इस constable वैकेंसी के लिए कैसे अप्लाई कर पाएंगे। constable एसएससी में अप्लाई करने के लिए आप लोग को एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट www.ssc.nic.in में जाना पड़ेगा। वहाँ वहाँ पे जाके आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। वहाँ पे जाने के बाद आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे, उस लिंक लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा एक सिंपल सा एक फॉर्म खुल जाएगा। उसी फॉर्म को फिलअप करके आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे साफ साफ जैसे यहाँ पे डेमो दिया गया है, कैंडिडेट का नेम, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, फादर नेम लिखना है, मदर नेम लिखना है, आपका डेट ऑफ बर्थ देना है और आपका जो जेंडर है मेल है फीमेल है तो आपको यहाँ पे डालना है। आपका जो कैटेगरी होगा वो यहाँ पे डालना है, सिटीजन देना है, इंडियन सिटीजन है तो आपको यहाँ पे सिटीजन ऑफ इंडिया देना है। और यहाँ पे देखिए आपने जहाँ से मैट्रिक पास किया है वो आपको यहाँ पे लिखना है, कौन से बोर्ड के अंदर आपने मैट्रिक पास किया है वो आपको यहाँ पे बताना है। और यहाँ पे मार्क ऑफ विजिबल आइडेंटिफिकेशन, अगर आपके शरीर पे कोई दाग या कुछ है तो आपको यहाँ पे लिख के देना है। और आपका जो मेट्रिकुलेशन का जो रोल नंबर होगा वो यहाँ पे लिख के देना है, कब आपने मेट्रिकुलेशन पास किया वो भी आपको यहाँ पे लिख के देना है। उसी तरह बहुत ही सिंपल सा ये फॉर्म है, वो आपको फिलअप करके जमा कर देना है। और आखिर में आपको अपना एक फ़ोटो और सिग्नेचर का स्कैन कॉपी जमा करना पड़ेगा। उसी तरह आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे, बहुत ही आसान है। अगर आपको यहाँ पे अप्लाई करने में कोई भी दिक्कत हो रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं तो मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। आशा करता हूँ मैं आपको इस वीडियो में समझा पाया। अगर इस जॉब के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या क्वेरीज है तो आप नीचे कमेंट करके पूछें, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूंगा। और आप ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो लोग भी इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाए। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को जरूर Subscribe करें, LIKE करें, शेयर करें।